अब अगर मैं आपको कहूँ कि आप कोई चलते हुए एयरक्राफ्ट से नीचे गिर जाएं और आपके पास पैराशूट नहीं है तो आप टहल जाएंगे। क्या बचने के चांसेस हैं? ज़्यादा नहीं, बट बचने के चांसेस बिल्कुल हैं। कैसे बचा जा सकता है आज इस वीडियो में समझेंगे। Hey guys, this is Vaibhav Agarwal from Business Upturn. Let's get started with today's video. अब कई सारी मूवीज़ में, सीरीज़ में और कई सारे सीरियल्स में हम देखते हैं कि स्काई डाइविंग बड़ी होती है और कई बार ऐसा भी हमको सुनने में आता है न्यूज़ में कि लोग जो है वो कूद गए, उनके पास पैराशूट नहीं था या पैराशूट काम नहीं करा। ऐसे सिचुएशन में कि क्या आप बच सकते हो? बिल्कुल बचा जा सकता है, चांसेस हालांकि काफ़ी कम है लेकिन बचा जा सकता है। सबसे पहले तो ये कि जब आप गिर रहे हैं, try to fall in an X position. कई सारे ऐसे स्काई डाइवर्स आपने देखे होंगे जो अपने हाथ पैर को फैला के चेस्ट नीचे की तरफ फेस करते हैं, उसे एक्स पोजीशन कहते हैं। इससे आपके गिरने की स्पीड कम हो जाएगी। दूसरा, पानी में गिरने की बिल्कुल मत सोचिए, क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा हाइट से कूदते हैं पानी में तो पानी जो है कंक्रीट का काम करता है, यानी कि आप बच तो शायद ही पाओगे अगर आप पानी में गिर रहे हो। इसके बाद कोशिश कीजिए कि अगर स्नो है, स्नो सबसे ज़्यादा सेफ है, सबसे ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन है गिरने के लिए। कई सारे लोग हैं जो बच जाते हैं। और अगर स्नो नहीं तो कीचड़ वाले किसी एरिया में, कोई ऐसा इलाका, हाँ इलाका हो जहाँ पे कीचड़ हो बहुत सारा, वहाँ गिरने का ट्राई किए, वो भी एक सेफ ऑप्शन है। इसी के साथ साथ अगर कीचड़ भी नहीं मिल रही तो मिट्टी वाले किसी एरिया में, अगर वो भी नहीं मिलता जंगलों में गिरने की कोशिश कीजिए जहाँ बहुत सारे ऊंचे ऊंचे पेड़ हैं, क्योंकि कई सारे केसेस में ऐसा हुआ है कि जब लोगों के पास पैराशूट नहीं था या उनका पैराशूट काम नहीं करा है और वो पेड़ों पे गिरे हैं, क्योंकि पेड़ जो है आपके गिरने की स्पीड को कम कर देते हैं। ये बात तो गारंटी है आपकी कुछ हड्डियां टूटेंगी ही टूटेंगी, लेकिन ज़िंदा बचने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और इसी के साथ में आप कोशिश कीजिए, अगर आपको जंगल भी नहीं मिलते हैं तो खेत खलिहान में कहीं जा कर के आप वहाँ लोकेट करने की कोशिश कीजिए और दिमाग को जितना हो सके उतना कूल रखिए, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में दिमाग का चलना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है।